परदक्सान कर रहे हैं, बज़ा करा है। इनको यहां पर रिम से बने कोविन वाड के बगल में इनका वाड बना दिया गी है। मुख्यमंत्री आवाज से लेके उप मुख्यमंत्री करयाले तक करोना पहुँच गया। पूरा सचिवाले, कई मंत्री, कई विदहायक, पार्टी आफिस बीजेपी की स्थिति तो यह हो गई कि सो सैंपल लिया गया जिसमें की 75 लोग जो हैं पॉजिटिव पाएगा। यह वर्चुल रैली कर रहे हैं, संक्रमन ओल फैरा रहे हैं बीजेपी के लोग, यह कौन से जमात के लोग हैं? यह जो सो में से 75 जो पॉजिटिव हुएं, कौन से जमात के लोग हैं? कौन करोना फैला रहा है? हम तो यह बीजेपी के लोगों से पूशना सकते हैं. कि आप लोगो को चुनावक की चिंता यहां लोग मर रहे हैं , नाखी विहार की लोगों का ध्यान रखना है वेटर अस्पिताल वेवस्था करानी चाहिए टेस्ट की प्रोपर वेवस्था करने चाहिए वेंटिलेटर की वेवस्था करानी चाहिए, PPE kit जो है डॉक्टर को धरना देना पड़ता है कि उनको उपलब्ध करा दिया जाए PPE kit, मास्क, सानिटाइजर और विहार जो है सबसे आक्री पाइदान पर है एक मात्र कोविट के लिए हॉस्पिताल है डेडिकेटेड एनमसी एच थोरे से बारिश में जो है डूब जाता है तो हम लोग तो यही कहते रहे हैं यह भाजपा के लोग या नितीश कुमार जी इनों इनके वज़ासे तो कंट्रोल करना चाहिए इतने महिनों में तो अब बेकाबू हो गया आखिर इसका जिम्यवार कौन है